Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो लगातार ये सीरीज आपको धीरे-धीरे उपलब्ध करवाई जा रही है। तो जो नानक क्लासेस की जो ब्रह्मास्त्र आपके लिए पुस्तक है, उसके लिए आज का टॉपिक रहेगा राजस्थान के प्रमुख खनिज। तो धीरे-धीरे आपको इसके बाद में आपको राजस्थान के प्रमुख, अ, ऊर्जा संसाधन से संबंधित वीडियो मिलेगा। और आज हम चर्चा करेंगे राजस्थान के प्रमुख खनिज। बस आपको दो दिनों तीन दिनों के अंदर अंदर आपको बस ये पुस्तक, अ, कंप्लीट करवा दीजिएगी, क्योंकि कई बार क्या हमें थोड़ा टाइम नहीं मिलता, इस वजह से आपको ये क्लास नहीं मिलती। तो सभी साथी एक बार वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे। स्टार्ट करता हूँ, बस मैं आंसर पढ़ूंगा और क्वेश्चन पढ़ूंगा, आपको बस ठीक आपको रिवाइज करना है। पहला क्वेश्चन, राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम R S M D M D C के बारे में सत्य कथन बताइए। इसका सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। इसकी स्थापना सितंबर 1979 में हुई। फरवरी 2003 को इसका विलय राजस्थान राज्य खान व खनिज लिमिटेड में कर दिया गया और राजस्थान राज्य खान व लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर उदयपुर में हुई। इसका कथन हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार राइट आंसर। राज्य में वोलेस्टोनाइट का मुख्य स्रोत कहाँ है? वोलेस्टोनाइट सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? यह है बेल का मगरा सिरोही, ऑप्शन नंबर है एक, बेल का मगरा सिरोही के अंदर। राजस्थान में वोलेस्टोनाइट के उत्पादक जिले कौन से हैं? तो वोलेस्टोनाइट के उत्पादक जिले हो जाएंगे सिरोही और उदयपुर। कौन से हो जाएंगे? सिरोही और उदयपुर, ऑप्शन नंबर तीन। निम्न में से कौन सा अधात्विक अलोह खनिज नहीं है? अब ये क्वेश्चन देखो पूरा ध्यान से पढ़ना, कौन सा अधात्विक अलोह खनिज नहीं है? इसका उत्तर हो जाएगा निकल और कोबाल्ट, ऑप्शन नंबर है सी। कौन सा आणविक खनिज नहीं है? कौन सा आणविक खनिज नहीं है? तो कोयला। कौन सा हो जाएगा? आणविक खनिज नहीं होता, कोयला। छठा, राजस्थान में सर्वाधिक लोहे का उत्पादन किस जिले में होता है? सर्वाधिक लोहे का उत्पादन, तो सर्वाधिक लोहे का उत्पादन होता है जयपुर के अंदर। कहाँ पर है? जयपुर जिले में। डाबला सिंगाना, नाथरा की पाल, लाल सोट, इंद्रगढ़ किस खनिज के उत्पादन स्थल हैं? तो ये है ध्यान रखना लोहे के। किसके हैं? लोहे के उत्पादक स्थल है माने जाते हैं। आठ नंबर, धात्विक एलोए खनिज तांबा के बारे में कथन बताइए। अब आपको यहाँ पे धात्विक एलोए खनिज तांबा के बारे में कथन आपको बताना है। नीचे यहाँ पे कूट दिए हुए हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा ध्यान रखना ये सारे कथन सही है, ठीक है, सारे कथन है। तांबे के भंडारों की दृष्टि से राजस्थान का देश में प्रथम स्थान है, बिल्कुल सही। तांबा उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान का देश में दूसरा स्थान है, ये भी सही है। सर्वाधिक तांबा झुंझुनू में मिलता है और कोलिहान, खेतड़ी, सिंगाना ये सब तांबा उत्पादक राज्य है, तो उसका उत्तर हो जाएगा चारों सही है, ध्यान रखना। धात्विक लोहे अलोह खनिज सीसा जस्ता के बारे में कथन बताइए, तो इसका उत्तर हो जाएगा ध्यान रखना इसके बारे में कथन बताइए। अब इसमें भी कूट दिए हुए हैं, ध्यान रखना नौ नंबर का, ठीक है, इसमें भी ये सारे ये चारों सही है, ठीक है, पहला, दूसरा और तीसरा, देखो इसमें सीसा जस्ता के भंडारों में राजस्थान का देश में प्रथम स्थान है, बिल्कुल सही है। यह चांदी के स्थान संयुक्त रूप से निकाला जाता है, बिल्कुल सही है। शीशे जस्ते की बात हो रही है। सर्वाधिक शीशा जस्ता उत्पादक जिला उदयपुर है और शीशे के ऐसे गैलेना पायराइट से ये भी सही है। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा ये चारों सही है, पाँच नंबर इसमें गलत हो जाएगा। उसके बाद में आप देखो दस नंबर देखो, नौवें का सी हो गया और दस नंबर देखो शीशे जस्ते की प्राप्ति क्षेत्र के बारे में असुमेलित बताना है अब आपको। जावर क्षेत्र उदयपुर, बिल्कुल ये तो सही है। रामपुरा गुचा बिल्कुल ये भी सही है। चौथ का बरवाड़ा कोटा में नहीं है अभी, ध्यान रखना कहाँ पर है, सवाई माधोपुर। राजपुरा दरीबा राजसमंद ये भी सही है। उत्तर हो जाएगा इसका सी नंबर। अगला देखो धात्विक अलोह खनिज चांदी के बारे में कथन बताइए। धात्विक है अलोह खनिज चांदी के बारे में कथन आपको बताना है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ध्यान रखना चांदी भंडार के उत्पादन में राजस्थान का देश में प्रथम स्थान है। देश में चांदी की सबसे बड़ी खान जावर उदयपुर है। राजस्थान में चांदी उत्पादन करने वाले एकमात्र plant Chanderiya plant Chittorgarh Hindustan zinc limited द्वारा संचालित है। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है चार। अगला कौन से अधात्विक खनिज कौन सा है? अधात्विक खनिज इनमें से कौन सा हो जाएगा? तो वो हो जाएगा जिप्सम। कौन सा हो जाएगा? अधात्विक खनिज जिप्सम। अधात्विक खनिज समय की पहचान करनी है अब आपको। अधात्विक है खनिज समय की पहचान करनी है आपको यहाँ पे। तो यहाँ देखना चूना पत्थर, संगमरमर और अभ्रक ये हो जाएंगे अधात्विक खनिज। उत्तर हो जाएगा इसका बी नंबर। अगला क्वेश्चन देखो, अब आपको यहाँ पे फिर सुमेलित करना है। धात्विक लोहा खनिज टंगस्टन के बारे में बताना है, ठीक है। ये धात्विक लोहा खनिज है टंगस्टन, इसके बारे में आपको कथन बताना है। तो इसका कथन आप देख सकते हो, टंगस्टन हीरे के बाद दूसरा सबसे कठोर धातु है, बिल्कुल सही है। इसका प्रमुख अयस्क वोल्फ्रामाइट है, सही है। भारत में टंगस्टन का सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है, ये भी सही है। डेगाना, बाकरी, नागौर और वालदा, रेवदर, सिरोही, ये सारे सही है, ध्यान रखना। उत्तर हो जाएगा इसका चार नंबर। हरसौंठ किसका नाम है? हरसौंठ, तो ये आपको सभी को पता है किसका है ये हरसौंठ है, जिप्सम का। किसका हो जाएगा? जिप्सम। प्लास्टर ऑफ पेरिस के निर्माण में किस खनिज का उपयोग होता है? प्लास्टर ऑफ है पेरिस के निर्माण में किस खनिज का उपयोग होता है? ये होता है जिप्सम का। किसका होता है? जिप्सम का प्रयोग होता है। कौन सा खनिज उर्वरकों के उत्पादन में काम में लिया जाता है? कौन सा खनिज है जो उर्वरकों के उत्पादन में काम लिया जाता है? और वो है जिप्सम। कौन सा हो जाएगा? जिप्सम। प्रदेश के शहरी क्षेत्रों में खनिज भंडार चिन्हित किए गए, इनमें से कौन सा असत्य है? अब आपको यहाँ पे असत्य फिर बताना है। तो जो चेजा पत्थर है वो जयपुर, आमेर, अजमेर में निकलता है। पीला चूना पत्थर जैसलमेर, ग्रेनाइट अजमेर, सिलिका सैंड जयपुर। अब यहाँ पे पूछा क्या है इसने, असत्य कथन बताना है, तो असत्य कथन हो जाएगा इसका चार नंबर। कौन सा हो जाएगा? चार नंबर। उसके बाद में देखो, राजस्थान में वर्तमान में कितने खनिजों का खनन किया जा रहा है? तो वर्तमान में राजस्थान में कितने खनिजों का खनन किया जा रहा है? सत्तावन। ध्यान रखना इसका सत्तावन, ये यहाँ पे दिया हुआ नीचे। आगे देखो, जनकपुरा और सरवाड़ खाने किस खनिज के उत्पादन के लिए जानी जाती है? ये जनकपुरा भी बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, और ये है तांबड़ा के लिए। किसके लिए? तांबड़ा के लिए। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार राजस्थान किन खनिजों का देश में एकमात्र उत्पादक राज्य है? तो वो है ध्यान रखना उपयुक्त सभी के लिए है। सीसा जस्ता है, सेलेनाइट है, वोलेस्टोनाइट है। इसका उत्तर हो जाएगा चार नंबर। राज्य में सात रंगों वाला मार्बल कहाँ पाया जाता है? तो सात रंगों वाला मार्बल पाया जाता है खांदरा गांव पाली के अंदर। कहाँ पर है? खांदरा गांव पाली के अंदर सात रंगों वाला मार्बल पाया जाता है। कोयला कितने प्रकार का होता है? तो कोयला ध्यान रखना चार प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? चार प्रकार का। कौन सा कोयला उत्तम किस्म का होता है? कौन सा कोयला उत्तम किस्म का होता है? एंथ्रेसाइट। कौन सा हो जाएगा? एंथ्रेसाइट। राजस्थान में कौन सी किस्म का कोयला पाया जाता है? तो राजस्थान में कौन सी किस्म का कोयला पाया जाता है? ये पाया जाता है लिग्नाइट कोयला। कौन सा? लिग्नाइट कोयला। राजस्थान में निम्न में से किस स्थान पर काला संगमरमर पाया जाता है? भैंसलाना के अंदर। कहाँ पर है? काला संगमरमर कहाँ पर पाया जाता है? भैंसलाना के अंदर पाया जाता है। कौन सा खनिज येलो केक के नाम से जाना जाता है? येलो केक, तो ये जाना जाता है यूरेनियम। कौन सा? येलो केक के नाम से यूरेनियम जाना जाता है। और प्रदेश को राष्ट्रीय स्तर पर खनन क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार मिला है? तो राजस्थान को क्या है, राष्ट्रीय स्तर पर कौन सा पुरस्कार मिला है? ये मिला है दूसरा। कौन सा हो जाएगा? दूसरा मिला है। उनतीस नंबर देखो, नीति आयोग के अनुसार देश में चांदी के भंडारों में राजस्थान में कितने प्रतिशत भंडार है? तो राजस्थान किसके भंडार हैं? अठानवे प्रतिशत। कितने? अठानवे प्रतिशत। राजस्थान में पाए जाने वाले खनिज जैसे जिप्सम, रॉक फॉस्फेट, पायरोट्स का किस निर्माण में आवश्यक होता है? इसका होता है ध्यान रखना रासायनिक उर्वरक के अंदर। ऑप्शन नंबर है एक इसका राइट आंसर। जिलों का कौन सा वर्ग एस्बेस्टोस खनिज के लिए जाना जाता है? जिलों का कौन सा वर्ग है जो एस्बेस्टोस खनिज के लिए जाना जाता है? और वो हो जाएगा उदयपुर, डूंगरपुर, अजमेर। कौन सा एस्बेस्टोस होता है? उदयपुर, डूंगरपुर है, अजमेर। राजस्थान में कौन सा जिला कैल्साइट का उत्पादक नहीं है? कैल्साइट का उत्पादक है नहीं है, ये पूछा है तो इसका उत्तर हो जाएगा अलवर। कौन सा नहीं है? अलवर नहीं है इसका। राजस्थान में पाया जाने वाला अधात्विक खनिज है। राजस्थान में पाया जाने वाला अधात्विक खनिज कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा अभ्रक। कौन सा हो जाएगा? अधात्विक खनिज अभ्रक। निम्नलिखित में से कौन सा अधात्विक खनिज नहीं है? कौन सा है जो धात्विक खनिज नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ध्यान रखना अभ्रक। कौन सा नहीं है? धात्विक खनिज नहीं है, अभ्रक।
राजस्थान में वर्मीक्यूलाइट पाया जाता है। राजस्थान में वर्मीक्यूलाइट पाया जाता है अजमेर बाड़मेर। कहाँ पर है? Option number C, Ajmer Barmer के अंदर राजस्थान में वर्मीक्यूलाइट पाया जाता है। देश में बेंटोनाइट के सर्वाधिक भंडार है। देश के अंदर बेंटोनाइट के सर्वाधिक भंडार है, ध्यान रखना राजस्थान के अंदर। यहाँ पर है राजस्थान में। पायराइट्स राज्य में मुख्यतः कहाँ पाया जाता है? पायराइट्स आपको सभी को पता है, पायराइट्स सीकर के अंदर। यहाँ पर है सीकर जिले में। खान व भूविज्ञान विभाग के सॉफ्टवेयर का नाम है। खान व भूविज्ञान विभाग के सॉफ्टवेयर का नाम है कौन सा? ई रवन्ना, ऑप्शन नंबर एक। कौन सा? ई रवन्ना। राजस्थान की नई खनिज नीति कब आई थी? राजस्थान की नई खनिज नीति कब आई थी? 2015 में। कब आई थी ये? 2015 के अंदर राजस्थान में नई खनिज नीति आई थी। चालीस नंबर, कागज व रबड़ उद्योग में काम आने वाला बेराइट्स नामक रासायनिक खनिज राजस्थान के किस जिले में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है अलवर के अंदर। यहाँ पर है, यानी कि का, कागज व रबड़ उद्योग में काम आने वाला जो बेराइट्स है, रासायनिक खनिज है, वो राजस्थान के अलवर जिले में पाया जाता है। चूना पत्थर कहाँ पाया जाता है? चूना पत्थर, तो इसमें चट्टानें पूछ ली इसने, तो चूना पत्थर अवसादी शैलों में पाया जाता है। कहाँ पर है? अवसादी शैलों में। राजस्थान में सीमेंट ग्रेड के चूना पत्थर का सबसे अधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो चूना पत्थर का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है, ध्यान रखना, चित्तौड़गढ़ में। कहाँ पर होता है? चित्तौड़गढ़ के अंदर। राजस्थान में स्टील ग्रेड लाइमस्टोन का सर्वाधिक उत्पादन, ये देखो लाइमस्टोन कितनी बार आता है ये लाइमस्टोन, कहाँ है? जैसलमेर। कहाँ पर है ये? जैसलमेर के अंदर। संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी कहाँ पर है? संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी किशनगढ़। कहाँ पर है? किशनगढ़ अजमेर। हरा संगमरमर किस जिले में पाया जाता है? हरा संगमरमर किस जिले में पाया जाता है? उदयपुर में, ये ध्यान रखना। संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी किशनगढ़, हरा संगमरमर कहाँ पर पाया जाता है? उदयपुर। और काला संगमरमर भैंसलाना में, ये मैंने आपको पीछे बता दिया है, कहाँ पर है? भैंसलाना। और राज्य में संगमरमर का सर्वाधिक उत्पादन होता है, उत्पादन कहाँ पर होता है? राजसमंद में, ये आपको याद रखना है। सबसे बड़ी मंडी किशनगढ़, उत्पादन राजसमंद में। राजस्थान में सर्वाधिक कुल विक्रय मूल्य अर्जित करने वाला खनिज पत्थर कौन सा है? तो ये हो जाएगा, ध्यान रखना, संगमरमर। कौन सा हो जाएगा? संगमरमर। उनचास, कौन सा जोड़ा गलत है? अब आपको गलत बताना है यहाँ पे कौन सा जोड़ा गलत है। तो हरा काला संगमरमर डूंगरपुर बिल्कुल सही है, लाल संगमरमर धौलपुर बिल्कुल सही है, सात रंग का संगमरमर है खांदरा पाली सही है, लेकिन बादामी रंग का संगमरमर भरतपुर नहीं है, ध्यान रखना। उत्तर हो जाएगा इसका चार नंबर। कौन सा हो जाएगा? चार नंबर। ऋषभदेव उदयपुर में कौन सा मार्बल पाया जाता है? तो ये पाया जाता है हरा मार्बल। अभी आपने पीछे पढ़ा हरा संगमरमर कहाँ? उदयपुर के अंदर। मार्बल के भंडार व उत्पादन दोनों ही दृष्टि से देश में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो ये आपको सभी को पता है कौन सा राज्य हो जाएगा, ये हो जाएगा राजस्थान। कौन सा? राजस्थान। राज्य में सर्वाधिक मुल्तानी मिट्टी कहाँ पाई जाती है? मुल्तानी मिट्टी, मुल्तानी मिट्टी बाड़मेर, ध्यान रखना, मुल्तानी मिट्टी बाड़मेर। कौन सा युग्म असंगत है? अब आपको फिर यहाँ पे असंगत बताना है, यहाँ पे देख लेना।
तो टंगस्टन है वो रेवत की पहाड़ी नागौर बिल्कुल सही है, चांदी जावर उदयपुर सही है, पायरोलाइट फ्लाइट ये भी सही है, लेकिन जो ये घिया पत्थर ये आलमपुर सवाई माधोपुर ये गलत हो जाता है अभी। उत्तर हो जाएगा इसका, पूछा क्या इसने असंगत, उत्तर हो जाएगा इसका सही नंबर। हेलाइट किसका खनिज है? हेलाइट, तो हेलाइट किसका खनिज हो जाएगा? हेलाइट हो जाएगा नमक का। किसका खनिज है ये? बड़े शानदार क्वेश्चन है ये, नमक का। सत्य कथन है, अब आपको सत्य बताना है इनमें से, तो ध्यान रखना सत्य इसका देखो, नमक संघ सूची का विषय है, सही है। नमक का रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड है, ये भी सही है। देश में सांभर झील में देश का आठ पॉइंट सात नमक होता है, उपरोक्त सभी कथन सही है। खनिजों का अजायब घर राजस्थान, ये आपको सभी को पता है, खनिजों का अजायब घर। सत्तावन नंबर देखो, राजस्थान का खनिज उत्पादन में योगदान के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? अब फिर इसने असत्य पूछ लिया है, तो देखो असत्य आपको बताना है किसका, सत्तावन नंबर का। तो राजस्थान का, राजस्थान भारत का शत प्रतिशत वोलेस्टोनाइट उत्पादन करता है, बिल्कुल सही है। राजस्थान भारत का छियानवे प्रतिशत फ्लोराइट उत्पादन करता है, ये भी सही है। राजस्थान भारत का पचहत्तर प्रतिशत रॉक फॉस्फेट उत्पन्न करता है, ये भी सही है। राजस्थान भारत का सत्तर प्रतिशत जास्पर उत्पन्न करता है, ये सही है, भी ये गलत हो गया। तो असत्य पूछा है तो असत्य इसका चार नंबर हो जाएगा, कौन सा? चार नंबर। राजस्थान के खनिजों के बारे में एक कथन असत्य है, अब फिर आपको एक असत्य बताना है, तो सीधा ही मैं आपको बता देता हूँ, इसका असत्य हो जाएगा नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा जिप्सम का उत्पादन राजस्थान में होता है, सही है। जिप्सम नागौर जिलों में आपको पता है पाया जाता है। गार्नेट जास्पर ये सही है, और इसका असत्य हो जाएगा चार नंबर, ध्यान रखना कौन सा, चार नंबर। उनसठ नंबर, राजस्थान किस खनिज उत्पादन में प्रथम है? राजस्थान है किस खनिज में उत्पादन में प्रथम है? तो ये है ध्यान रखना चांदी के उत्पादन में, कहाँ पर है? चांदी में प्रथम स्थान है। निम्न में से किन खनिजों के उत्पादन में भारत में राजस्थान का प्रथम स्थान है? भारत में राजस्थान का प्रथम स्थान हो जाएगा, एक तो रॉक फॉस्फेट है, टंगस्टन है, जिप्सम है और फेल्सपार, इनमें क्या है? पहला स्थान है राजस्थान का भारत में, ठीक है। अगला देखो, वे खनिज कौन से हैं जो राज्य में अल्प मात्रा में पाए जाते हैं? वे खनिज कौन से हैं जो राज्य में अल्प मात्रा में पाए जाते हैं? और वो हैं ध्यान रखना, एक तो है बिस्मथ, कोबाल्ट और थोरियम, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर है एक इसका राइट आंसर। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अब आपको फिर यहाँ पे सुमेलित नहीं है बताना है, ठीक है। तो बासठ नंबर का देखो, अनवीकरणीय संसाधन प्राकृतिक है, सही है। प्राकृतिक संसाधन जल है, सही है। जैव संसाधन वन है, सही है। सर्वव्यापक संसाधन ये तांबा, ये गलत हो गया अभी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बासठ का चार हो जाएगा। जोधपुर के आगोलाई व बीनावास में किस खनिज का भंडार मिला है? जोधपुर के आगोलाई व बीनावास में किस खनिज का भंडार मिला है? ये मिला है यूरेनियम का। किसका मिला है? यूरेनियम में।
बॉम्बे हाई के बाद देश का दूसरा अग्रणी तेल उत्पादक क्षेत्र है। बॉम्बे हाई के बाद देश का दूसरा अग्रणी तेल उत्पादक है राजस्थान। कौन सा हो जाएगा? राजस्थान। भीलवाड़ा के हमीरगढ़ क्षेत्र की पहाड़ियों में किस खनिज का भंडार मिला है? तो भीलवाड़ा के हमीरगढ़ क्षेत्र की जो पहाड़ियाँ वहाँ पर किस खनिज का भंडार मिला है? लोहे का। किसका मिला है? लोहे का मिला है। तेल और कोयले की बदौलत देश की खनिज की आर्थिक राजधानी बन रहा है। तेल और कोयले की बदौलत में देश की खनिज की राजधानी आर्थिक क्षेत्र की राजधानी बन रहा है बाड़मेर। सबसे ज़्यादा तेल उत्पादक है बाड़मेर। खान ब्लॉकों की ई नीलामी करने वाला देश का पहला राज्य, तो ये आपको पता है देश का पहला राज्य राजस्थान। कौन सा हो जाएगा? राजस्थान। और राज्य की प्रथम खनिज नीति कब घोषित की गई? राज्य की प्रथम खनिज नीति कब घोषित की गई? उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर में। बाड़मेर सांचौर बेसिन के मंगला तेल क्षेत्र से खनिज तेल का उत्पादन कब से प्रारंभ हुआ? तो ये भी पूछा गया है क्वेश्चन है, तो इसका प्रारंभ हुआ था ध्यान रखना कब है? उनतीस अगस्त 2009 से, उनतीस अगस्त है 2009 से। कौन सा लघु खनिज नहीं है, ए, कौन सा लघु खनिज है ये पूछा इसने, कौन सा लघु खनिज है? तो इसमें लघु खनिज हो जाएगा मार्बल। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक मार्बल। पेट्रोलियम ऊर्जा एवं खनन विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? पेट्रोलियम ऊर्जा एवं खनन विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? ये किया जाएगा सी जोधपुर। कहाँ पर किया जाएगा? जोधपुर के अंदर। लाइमस्टोन कहाँ पाया जाता है? ये आपको मैंने अभी बताया लाइमस्टोन, तो लाइमस्टोन पाया जाता है ध्यान रखना कहाँ पर है? उपरोक्त सभी में। भैंसलाना में भी पाया जाता है, जयपुर, राहु का पाटग्राम, सम जैसलमेर, रसूलपुरा निमाड़, ये सही इसका उत्तर हो जाएगा चार नंबर। सीमेंट ग्रेड लाइमस्टोन मिला है, सीमेंट ग्रेड का लाइमस्टोन कहाँ पर मिला है? ये मिला है उपरोक्त सभी। संत खड़ा सिंधवाड़ी क्षेत्र चित्तौड़गढ़, हरिमा पीथासर जायल नागौर, मुरकासनी पाली, तो इसका उत्तर हो जाएगा चार नंबर। लाजवृत पत्थर कहाँ मिला है? लाजवृत पत्थर कहाँ पर मिला है? ये मिला है सिरोही के अंदर, ध्यान रखना इसका लाजवृत जो पत्थर है वो कहाँ पर मिला है? सिरोही में। बांसवाड़ा जिले के भूकिया जगपुरा क्षेत्र में किसके भंडार हैं? ये आपको सभी को पता है स्वर्ण। किसके भंडार हैं? स्वर्ण के भंडार है। कौन सा अधात्विक खनिज की श्रेणी में आता है? कौन सा अधात्विक खनिज की श्रेणी में आता है? और ये आता है ध्यान रखना वोलेस्टोनाइट और वर्मिक्यूलाइट, वोलेस्टोनाइट और है वर्मिक्यूलाइट। राजस्थान का कौन सा नगर धातु नगरी के नाम से विख्यात है? धातु नगरी नागौर। किसको जाना जाता है? धातु नगरी नागौर। राज्य में मुख्यतः किस किस्म का लोहा प्राप्त होता है? किस किस्म का लोहा प्राप्त होता है? हेमेटाइट का। किसका होता है? हेमेटाइट किस्म का।
लोहा अयस्क किसमें, किससे प्राप्त होता है? लोहा अयस्क किन चट्टानों में पाया जाता है? तो ये जलज व आग्नेय चट्टानों में, ऑप्शन नंबर सी, जलज व आग्नेय चट्टानों के अंदर लोहा अयस्क प्राप्त होता है। राज्य में लोहा मुख्यतः किन किन जिलों में पाया जाता है? राज्य में लोहा मुख्यतः किन किन जिलों में पाया जाता है? जयपुर, दौसा, झुंझुनू। जयपुर, दौसा, झुंझुनू के अंदर ये पाया जाता है। कोरमा क्षेत्र बूंदी में किस खनिज के भंडार पाए गए हैं? कोरमा क्षेत्र बूंदी के अंदर किस खनिज के भंडार पाए गए? ये पाए गए थे लोहा के। किसमें? लोहा के भंडार मिले हैं। विश्व की सबसे बड़ी सीसा जस्ता की खान जावर माइंस कौन सी हो जाएगी? ये हो जाएगी रामपुरा अगुचा। कौन सी हो जाएगी? विश्व की सबसे बड़ी सीसा जस्ता की खान कौन सी हो जाएगी? रामपुरा अगुचा। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड द्वारा निम्न में से कौन से स्मेल्टर स्थापित किए गए? तो ये किए गए, ध्यान रखना, उपरोक्त सभी, चंदेरिया, दरीबा और देबारी जिंक। ये उत्तर हो जाएगा इसका चार नंबर। सीसा जस्ता की खानों के संबंध में कौन सा युग्म असंगत है? अब आपको फिर यहाँ पे असंगत बताना है, तो असंगत फिर आपको बताना है। देवपुरा भीलवाड़ा सही है, रामपुरा गुच्चा भीलवाड़ा सही है, राजपुरा दरीबा राजसमंद सही है। उत्तर हो जाएगा इसका तीन नंबर। ये सिंदेश्वर खुर्द उदयपुर नहीं है, उत्तर इसका असत्य हो जाएगा तीन नंबर। सीसा जस्ता के उत्पादन में राजस्थान का देश में कौन सा स्थान है? तो सीसा जस्ता के उत्पादन में राजस्थान का प्रथम स्थान है। कौन सा हो जाएगा? प्रथम स्थान। कैडमियम व कोबाल्ट उत्पादक किससे गलाने पर प्राप्त होता है? कैडमियम व कोबाल्ट उत्पाद किससे गलाने पर प्राप्त होता है? ये होता है ध्यान रखना जस्ता। किसके लिए? जस्ता के लिए। जस्ते का अयस्क क्या है? जस्ते का अयस्क क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा चार नंबर। के केलेमीन है, जिंकाइट है, विलेमाइट है। उत्तर हो जाएगा इसका चार नंबर उपयुक्त सभी। राजस्थान में सीसा जस्ता के प्रमुख भंडार किन किन जिलों में पाए गए हैं? सीसा जस्ता के भंडार तो ये है ध्यान रखना उदयपुर, राजसमंद, भीलवाड़ा, सवाई माधोपुर। उत्तर हो जाएगा इसका तीन नंबर। निम्न खनिजों में किसके उत्पादन में राजस्थान को देश में एकाधिकार प्राप्त है? तो एकाधिकार किसमें है? सीसा जस्ता में। किसमें है? सीसा जस्ता में। वेदांता लिमिटेड किस खनिज से संबंधित है? वेदांता लिमिटेड किस खनिज से संबंधित है? यह है सीसा जस्ता से। किससे है? सीसा जस्ता से संबंधित है। राजस्थान में सीसा जस्ता गैलेना निम्नांकित में से किन क्षेत्रों में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है ध्यान रखना उपयुक्त सभी क्षेत्र में, यानी कि जावर उदयपुर, रामपुरा गुच्चा भीलवाड़ा, चौथ का बड़ौदा सवाई माधोपुर, उपयुक्त सभी में पाया जाता है। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ पर है? यह है उदयपुर में। कहाँ पर हो जाएगा? उदयपुर के अंदर। राजस्थान के जावर खदानों में निम्न में से कौन सी धातु का उत्खनन होता है? जावर खानों में आपको पता है किसका होता है? तो ये होता है ध्यान रखना किसका? जस्ता का उत्पादन। किसका? जस्ता।
राजस्थान को किस खनिज पर एकाधिकार प्राप्त है? किस खनिज में एकाधिकार प्राप्त है? जस्ता में। बड़े शानदार क्वेश्चन है, फिर रिपीट हो रही हैं। वोलेस्टोनाइट का प्रयोग निम्न में से किसमें होता है? वोलेस्टोनाइट का प्रयोग होता है सिरेमिक में भी होता है, कागज में भी होता है, पेंट्स में भी होता है, उपयुक्त है सभी में होता है। छियानवे नंबर, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म है सही सुमेलित नहीं है? तो तांबड़ा खेतड़ी बिल्कुल सही है, जिप्सम सही है, बदवासी, टंगस्टन, डेंगाना, इसका उत्तर हो जाएगा दो नंबर, ये गलत है इसमें। कौन सा युग्म असंगत है? अब आपको फिर यहाँ पे असंगत पूछा है, तो टंगस्टन वोल्फ्रामाइट सही है, मैग्नीज साइलोमेलिन सही है, चांदी अग्नेटाइट ये भी सही है। तो उत्तर हो जाएगा इसका चार नंबर, जस्ता पायरेट्स ये गलत हो जाएगा इसका, ठीक है। उत्तर हो जाएगा सतानवे का डी नंबर। रॉक फॉस्फेट की खान कहाँ पर स्थित है? तो रॉक फॉस्फेट आपको पता ही है, झामर कोटड़ा उदयपुर। कहाँ पर है? झामर कोटड़ा उदयपुर के अंदर। रॉक फॉस्फेट के उत्पादन में देश में प्रथम स्थान पर कौन है? तो हो जाएगा राजस्थान। कौन सा? राजस्थान। राजस्थान में रॉक फॉस्फेट एवं जिप्सम के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र क्रमशः कौन से हैं? तो ये हो जाएंगे, ध्यान रखना, झामर कोटड़ा, बदवासी, नागौर, ये हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी। राज्य में जिप्सम उत्पादन में अग्रणी जिला है। जिप्सम उत्पादन में अग्रणी जिला कौन सा हो जाएगा? तो जिप्सम उत्पादन में हो जाएगा बीकानेर। कौन सा हो जाएगा? बीकानेर। बदवासी नागौर किसके लिए है? तो ये आपको कहना है जिप्सम के लिए। किसके लिए है? जिप्सम के लिए। बस रिपीट हो रहे हैं, बस आपको रिवाइज करना है। क्षारीय भूमि के उपचार में किस खनिज का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है जिप्सम का। किसके लिए? क्षारीय भूमि के उपचार के लिए जिप्सम का प्रयोग। चंदेरिया सीसा जस्ता शोधक संयंत्र किस जिले में है? चंदेरिया चित्तौड़गढ़ में, आपको पता है इसका, चंदेरिया चित्तौड़गढ़ में। कौन सा राजस्थान का तेल क्षेत्र नहीं है? अब तेल क्षेत्र नहीं है तो इसका उत्तर हो जाएगा, ध्यान रखना, ऐश्वर्य है, मंगला है, सरस्वती है, लेकिन जो गंगा है वो तेल क्षेत्र है नहीं है। सी उत्तर हो जाएगा इसका। ऐश्वर्य एवं मंगला तेल क्षेत्र किस जिले में है? तो ये आपको बताने की जरूरत नहीं है, बाड़मेर। कहाँ पर है तेल क्षेत्र सबसे ज़्यादा? बाड़मेर के अंदर। उसके बाद में राजस्थान में निम्न में से कौन सा उर्वरक खनिज है? उर्वरक खनिज है, ये सारे ध्यान रखना, जिप्सम है, रॉक फॉस्फेट है, पाइराइट्स है, ये सारे उर्वरक खनिज हैं। कौन सा खनिज इसमें सुमेलित नहीं है? अब कौन सा खनिज इसमें सुमेलित नहीं है? सीसा जस्ता राजपुरा दरीबा बिल्कुल सही है, मैग्नीज काला खूंटा सही है, और लोहा अयस्क डाबला सही है, तांबा लीलवानी ये गलत हो जाएगा भाई, इसका उत्तर हो जाएगा चार नंबर। अगला देखो, गोठ मांगलोद क्षेत्र का संबंध किस खनिज से है? गोठ मांगलोद, तो ये संबंध है जिप्सम से। गोठ मांगलोद है नागौर के अंदर जिप्सम। जिप्सम और लिग्नाइट के प्रचुर भंडार वाले जिलों का क्रमशः सही सुमेलित युग्म कौन सा है? तो जिप्सम और लिग्नाइट सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं? बीकानेर और बाड़मेर। कहाँ पर है? जिप्सम के लिए बीकानेर, लिग्नाइट के लिए बाड़मेर।
ठीक है, राजस्थान में निम्न में से कौन सा पन्ना खनन क्षेत्र नहीं है? पन्ना खनन क्षेत्र नहीं है राजस्थान के अंदर है, इसका उत्तर हो जाएगा सरवर। तो टिक्की है, गोगुंदा है और काला गुमान है, ये पन्ना के लिए प्रसिद्ध हैं। राजस्थान में पेट्रोलियम उत्पादन क्षेत्र में कितने जिलों में फैला हुआ है? पेट्रोलियम उत्पादन क्षेत्र है कितने जिलों में फैला हुआ है? ये फैला हुआ है चौदह जिलों में। कितने? चौदह जिलों के अंदर। राजस्थान की एम सैंड नीति 2021 का उद्देश्य है, तो इसका उद्देश्य ये हो जाएगा कि प्रदेश के माइनिंग क्षेत्र में खानों से निकलने वाले अपशिष्ट की समस्या का समाधान करना। उत्तर हो जाएगा इसका दो नंबर। अगला देखो, राजस्थान के खनिज संसाधनों उसके उनके उत्पादन स्थलों का मिलान कीजिए। अब आपको यहाँ पे मिलान करना है। अब नीचे ध्यान रखना, इसका उत्तर हो जाएगा मिलान करना है, ठीक है। उसका उत्तर देख लेना, चार नंबर है, ध्यान रखना इसका उत्तर है चार नंबर से, यानी कि पहले का बी दूसरे का ए, पहले का बी टंगस्टन सही है, और इसके बाद में मैग्नीज ये सही हो जाएगा, तांबा, खेतड़ी सिंघाना और सीसा जस्ता जावर, ऐसे आते हैं मिलान कर लेना, उत्तर हो जाएगा चार नंबर। उसके बाद में एक सौ पंद्रह, कौन से जिले पेट्रोलियम उत्पादन करने वाले बीकानेर नागौर बेसिन में शामिल है? तो नागौर बेसिन में शामिल हो जाएगा, ध्यान रखना बीकानेर, नागौर, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, उत्तर हो जाएगा इसका चार नंबर। राजस्थान के गोलिया व हनोतिया में स्रोत हैं। राजस्थान के गोलिया व हनोतिया किसके स्रोत हैं यहाँ पर? तो ये है तांबा के, ये पूछे जाते हैं, ध्यान रखना नए नाम एग्जाम में आएंगे। तो गोलिया व हनोतिया तांबा के लिए। राजस्थान रिफाइनरी प्रोजेक्ट में निम्नलिखित में से कौन सा हिस्सेदार है? तो रिफाइनरी प्रोजेक्ट के अंदर कौन हिस्सेदार है? तो वो हो जाएगा राजस्थान सरकार और H P C L, option number C, Rajasthan सरकार और है H P C L. Rageshwari तेल कुएं से भूगर्भिक ऊष्मा बिजली बनाई जाएगी, यह राजस्थान के किस जिले में है? तो ये है ध्यान रखना बाड़मेर में, रागेश्वरी तेल कुएं बाड़मेर। केयर केयर्न एनर्जी किस जिले में खनन कार्य कर रही है? केयर्न कर रही है, ध्यान रखना बाड़मेर में, कहाँ पर कर रही है? बाड़मेर में। भारत के कच्चे तेल के कुल उत्पादन में राजस्थान का योगदान है, तो राजस्थान का योगदान है ध्यान रखना बाईस प्रतिशत। कितना योगदान है? बाईस प्रतिशत का योगदान है। बाड़मेर सांचौर बेसिन में कौन से जिले शामिल है? बाड़मेर सांचौर बेसिन के अंदर आते हैं ध्यान रखना बाड़मेर और जालोर। कौन से आते हैं? बाड़मेर और जालोर। राजस्थान सरकार द्वारा पेट्रोलियम अन्वेषण लाइसेंस कब जारी किया गया? तो ये जारी किया गया तेरह जुलाई 2020 को, तेरह जुलाई 2020 को जारी किया गया। राजस्थान में हरित राजस्थान योजना का शुभारंभ जयपुर में कौन से वर्ष किया गया? हरित राजस्थान योजना का शुभारंभ जयपुर में कौन से वर्ष किया गया? ये किया गया था 2009 में। कब किया गया? 2009 के अंदर। निम्नलिखित में से राजस्थान में मुंबई हाई कोर्ट हाई के बाद देश का दूसरा सबसे बड़ा तेल उत्पादक क्षेत्र कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा मंगला तेल क्षेत्र, सबसे टॉप पे चल रहा है राजस्थान के अंदर है मंगला बाड़मेर। राजस्थान के चार पेट्रोलियम संभावित बेसिन में निम्नलिखित में से कौन सा बेसिन सम्मिलित नहीं है? तो आपको पता है कौन सा इसमें हो जाएगा 125 में।
तो जैसलमेर जोधपुर बेसिन ये नहीं आएगा, उत्तर हो जाएगा इसका एक नंबर। अगला देखो, श्री गंगानगर जिला किस खनिज तेल बेसिन के अंतर्गत शामिल किया गया? श्री गंगानगर जिला है किस बेसिन के अंतर्गत शामिल किया गया? ये किया गया बीकानेर नागौर बेसिन, बीकानेर है नागौर बेसिन में। द्वितीय वर्ष 2020-21 के दौरान बाड़मेर सांचौर बेसिन में कुल कितने खनिज तेल का उत्पादन किया गया? तो ये किया गया था चौवालीस पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो पाँच लाख मैट्रिक टन। ऑप्शन नंबर है एक इसका उत्तर। उनतीस अगस्त 2022 को मंगला कुएँ के प्रथम तेल उत्पादक की कौन सी वर्षगांठ बनाई गई? तो ये बनाई गई थी, ध्यान रखना, तेरहवीं वर्षगांठ। कौन सी बनाई गई? उनतीस अगस्त 2022 को मंगला कुएँ के प्रथम तेल उत्पादन पर है तेरहवीं वर्षगांठ है बनाई गई। हाल ही में राजस्थान के बाड़मेर में मिला तेल का भंडार को क्या नाम दिया गया? तो ये भी करंट का क्वेश्चन है, बड़े चर्चा में रहता है। इसको नाम दिया गया दुर्गा। क्या नाम दिया गया इसको? दुर्गा नाम दिया गया है। बाड़मेर में उत्पादित तेल के कुओं के बारे में सत्य कथन आपको बताना है। तेल के कुएँ में बाड़मेर में आपको सत्य कथन आपको बताना है। तो ये सरस्वती कोसलूट क्षेत्र सही है, रागेश्वरी अडेल क्षेत्र है, विजय भाग्यम बोतिया क्षेत्र, शक्ति नगाना क्षेत्र, ऐश्वर्या बाई, तो ये सारे कथन ध्यान रखना सही है। ऑप्शन नंबर है एक राइट आंसर। एक सौ इकतीस देखो, राजस्थान में मुख्यतः चार पेट्रोलियम संभागीय बेसिन है जो चौदह जिलों के एक लाख पचास हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। सत्य कथन आपको बताना है, तो इसका सत्य कथन हो जाएगा, ध्यान रखना। इसमें कूट दिए हुए हैं, ये सारे कथन सत्य हैं, ठीक है, सारे कथन है सत्य हैं, ये सारे कथन सही है, दिख रहे हैं। ऑप्शन नंबर चार। ग्रेनाइट विश्व का सबसे महँगा पत्थर है, इसके बारे में सत्य कथन बताइए। तो ग्रेनाइट का विश्व का सबसे महँगा पत्थर है, इसके बारे में सत्य कथन बताइए, इसका उत्तर हो जाएगा, ध्यान रखना। ग्रेनाइट उत्पादन में राजस्थान का प्रथम स्थान है, बिल्कुल सही है। ग्रेनाइट सिटी जालोर को कहते हैं और गुलाबी ग्रेनाइट जालोर सही है। तो ये पहला, दूसरा और तीसरा सही है, ध्यान रखना। ऑप्शन नंबर है बी, ठीक है। पायराइट्स प्रयुक्त किया जाता है, पायराइट्स प्रयुक्त किया जाता है, तो पायराइट्स होता है गंधक का तेजाब और उर्वरक बनाने में, ठीक है। ऑप्शन नंबर है एक। अब मैं फटाफट क्यों रिवाइज करवा रहा हूँ, बस आंसर पढ़, क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ और आंसर दे रहा हूँ, क्योंकि इतना टाइम नहीं इसमें ज़्यादा, आपको बस रिवाइज करवाया जाएगा ताकि आपको इसमें सही करेक्शन वो कलेक्शन आप सही कर सकते हो। राजस्थान में बेराइट्स का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? बेराइट्स का उत्पादन सर्वाधिक होता है उदयपुर में, यहाँ पर होता है उदयपुर के अंदर। राजस्थान में सर्वाधिक संगमरमर के भंडार हैं, इसके बारे में कथन बताइए। अब आपको नीचे कोड दिए हुए हैं, फिर आपको बताना है कौन सा हो जाएगा 135। तो 135 में आपको ये सारे कथन सही है, ठीक है, सारे कथन है सही है। संगमरमर उत्पादन का प्रसिद्ध क्षेत्र मंगराना नागौर है, ठीक है। राजस्थान में सर्वाधिक संगमरमर उत्पादन वाला जिला राजसमंद है। राजस्थान में संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी आर के मार्बल राजसमंद है।
एशिया की सबसे बड़ी मंडी है किशनगढ़ है। ये सारे कथन सही है, ठीक है। संगमरमर की मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है जयपुर, संगमरमर की जालियों के लिए प्रसिद्ध है जैसलमेर। उत्तर हो जाएगा इसका एक नंबर, सारे कथन सही है। सुलेमानी पत्थर के बारे में सत्य कथन बताइए। तो सुलेमानी पत्थर के बारे में यह अकीक व गुमेद के नाम से प्रसिद्ध है, ये भी सही है। राजस्थान का एकाधिकार है, सही है। झालावाड़, कोटा, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा में पाया जाता है सुलेमानी पत्थर, बिल्कुल सही है। उत्तर हो जाएगा इसका चार नंबर। राजस्थान में नमक उत्पादन का मुख्य केंद्र, नमक उत्पादन का मुख्य केंद्र है सांभर जयपुर। कौन सा? सांभर जयपुर। जैसलमेर स्थित तनोट से किस खनिज की प्राप्ति हुई है? तनोट, तनोट कहाँ पर है? जैसलमेर में। और वहां पर किस खनिज की हुई है? खनिज तेल। तो यहाँ पे किसकी हुई है? खनिज तेल की, ध्यान रखना, जैसलमेर स्थित तनोट में खनिज तेल की। अगला देखो, राजस्थान में सर्वाधिक खनिज उत्पादन वाला जिला कौन सा है? खनिज उत्पादन वाला जिला कौन सा हो जाएगा? एक सौ उनचालीस का सी, उदयपुर। कौन सा हो जाएगा? खनिज सबसे ज़्यादा। प्रदेश का पहला और देश का तीसरा यूरेनियम प्रोजेक्ट कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है? तो 140 का उत्तर हो जाएगा खंडेला सीकर। ये करंट में आपने पढ़ लिए होंगे क्वेश्चन। हाल ही में राजस्थान के किन जिलों में पोटास के सबसे भंडार बड़े भंडार मिले हैं? तो पोटास के सबसे ज़्यादा भंडार मिले हैं गंगानगर, बीकानेर और नागौर। ऑप्शन नंबर है चार करेक्ट आंसर। राज्य में सैंडस्टोन पत्थर पाया जाता है, राज्य में सैंडस्टोन पत्थर पाया जाता है, तो ये पाया जाता है उपयुक्त सभी स्थानों में। ऑप्शन नंबर है यहाँ पे कोटा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, बूंदी, जोधपुर, भीलवाड़ा, भरतपुर, धौलपुर, सवाई माधोपुर, इन चारों में पाया जाता है। गोटारू स्थान प्राकृतिक गैस किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है, ध्यान रखना, जैसलमेर। गोटारू कहाँ पर है? Option number B Jaisalmer. Rajasthan में सर्वश्रेष्ठ स्टील जिप्सम ग्रेड चूना पत्थर के भंडार कहाँ पर मिलते हैं? तो ये मिलते हैं, ध्यान रखना, चित्तौड़गढ़ और जैसलमेर। कहाँ पर मिलते हैं? चित्तौड़गढ़ और है जैसलमेर के अंदर। मांडो की पाल डूंगरपुर किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? बड़ा ही चर्चा में क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आता है। मांडो की पाल है फ्लोराइट के लिए। किसके लिए है? फ्लोराइट के लिए। राजस्थान का सबसे बड़ा जिप्सम का जमाव कहाँ मिलता है? जिप्सम का सबसे जमाव कहाँ मिलता है? जामसर बीकानेर। जामसर है बीकानेर। विश्व प्रसिद्ध सफेद संगमरमर के जमाव राज्य के नागौर जिले के किस क्षेत्र में मिलते हैं? तो ये मिलते हैं मकराना बोरवाड़ा में। कहाँ पर मिलते हैं? मकराना बोरवाड़ा के अंदर संगमरमर के सर्वाधिक नागौर क्षेत्र में मिलते हैं। राजस्थान में पायराइट्स के सर्वाधिक भंडार किस जिले में पाए जाते हैं? पायराइट्स, तो ये आपको पता है सीकर। कहाँ पर है? सीकर के अंदर। कौन सा खनिज खनन क्षेत्र सही सुमेलित है? तो कौन सा इसमें सही सुमेलित है? रॉक फॉस्फेट सलादीपुरा, ये कथन यहाँ पे सही है। ऑप्शन नंबर है चार सी है। आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन, देवगांव हरमतिया खुर्द घाटियान एरिया किस खनिज संसाधन के कारण चर्चा में है? तो ये है ध्यान रखना सोना के लिए। किसके लिए है? देवगांव हरमतिया खुर्द घाटियान एरिया किसके लिए है?
सोना के लिए प्रसिद्ध है। तो ये थे 150 क्वेश्चन आपको लगातार जो ब्रह्मास्त्र आपको पुस्तक दी गई है, लगातार आपको रिवाइज करवाया जा रहा है। अब आपको आगे क्लास ऊर्जा से संबंधित मिलेगी क्लास आपको, उसके बाद में आपको कला संस्कृति से संबंधित क्लास है, सभ्यता है, उसमें आपको फटाफट बस आपको रिवाइज यहाँ पे करवाया जाएगा। सीईटी से पहले पहले आपको कंप्लीट करवा देंगे, आप चिंता मत करो, धीरे धीरे आपको रिवाइज करवा देंगे। तो लगातार आपको मिलती रहेगी। सभी विद्यार्थी वीडियो को जाते जाते लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। लाइक करना आपका काम है, बड़े शानदार तरीके से आपको रिवाइज करवाया जा रहा है, तो लाइक करने का आपका पूरा हक बनता है, ठीक है। तो वीडियो को आप लाइक जरूर किया करो। तो धन्यवाद सभी विद्यार्थियों को। जय हिंद, जय भारत।